Hi everyone, welcome back to an official का दोस्तों क्या आप लोग बहुत ज़्यादा दानों से परेसान हो चुके हैं आपके फेस पे इतना ज़्यादा कील महों से पिंपल की शिकायत हो चुकी है कि आपके स्कीन पर आपके फेस पर गड़े बन गए हैं, स्पॉर्ड बन गए हैं आपका फेस बहुत ज़्यादा खराब हो चुका है दानों की वज़र से, पिंपल की वज़र से वहां बहुत ज़्यादा काले काले धबे पड़ चुके हैं आप मेल हो या फिमेल हो, जब आपके एज जो होती है, जैसे आप पिवर्टी के टाइम आते हैं जैसे आपका जो एज दस से जब क्रास होता है 12, 15, 18, 20, 22 के बीच जब आता है तो उस समय आपके बोड़ी में बहुत ज़्यादा हर्मोनल चेंजिस होते हैं बदलाव आ जाती है जिसकी वज़र से मेल फिमेल के फेस पे बहुत तेहरी से दाने निकलना सुरू हो जाते है पिमपल की सिकायत हो जाती है जिसके वज़र से बहुत जादा परेसान होते हैं और कई दवाईयां इस्तमाल करते हैं आज की इस वीडियो में आपके साथ बात करने वाला हूँ दानों को पिमपल को कील महसों को परमानिन के लिए कैसे ठीक किया जाए दोस्तों इनी समस्याओं को देखते हुए आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ मुसाफी अजीब बलड पेवरिफायर टॉनिक के बारे में जो की आपके बलड को ये पेवरिफाई करके काम करता है और आपके अंदर तेजी से बदलाव लाने का का करती है ये जो मुसाफी अजीब टॉनिक होती है बलड पेवरिफायर होती है ये आपके अंदर बहुत तेजी से बलड को साफ करने का काम करते है खू俊ंपी सफाई करती है जो कि एक यूनानी प्रोडट होती है इसके कोई भी शाइड इफेट नहीं होते हैं इसके बारे मे आपको complete information मिलने वाली है इसलिए वीडियो को अन्तक जरूर देखे सबसे पहले बात करते हैं ये जो मुसाफी अजीब tonic होती है किस तरह के इसमें ingredient पाये जाते है यानि कि कौन सी ऐसी composition होती है जो कि बेहत खास बनाती है इसको इसमें cena होती है Alexandrina होती है इसके अलावा इसमें terminelia होती है चेबुला होती है इसके अलावा इसमें turbit होती है रोज होती है कई ऐसे यू नानी product इसमें पाय जाते हैं जो कि खास कर्म मिलकर ये तहियार की जाती है बात करें दोस्तों इस tonic के benefit के बारे में यानि कि पायदे के बारे में first use होता है अगर आपके खून की सफाई नहीं होती है तो ऐसी कंडिसन में इसका इस्टमाल करते है यह आपके ब्लड को पेवरीफाई करने का काम करती है यह आपके खून को शाफ करने का काम करती है जब आपका खोन साफ रहता है तो आपके अंदर बीमारिया नहीं पैदा होती है जल्दी और आपके फेस पे जो कील महुसे होते हैं पिमपल्स जो होते हैं वो कभी भी नहीं निकलते हैं और तेजी से पिमपल कील महुसे दाने तेजी से गायव होना सुरू हो जाते हैं आपके फेस पे न तो थीक करेगी अगर आपके इस्पॉर्ट पढ़ गए हैं आपके काले घेरे पढ़ गए हैं आपको के पीछे या नीचे तो ऐसी कंडिस्टन में भी आपको बेस्ट रिजल देगा और इसके कोई भी साइड इफेक्ट या नुसान दे नहीं होते हैं शादे साथ दोस्तों अ इंटी-mi Turkish properties भी पाई जाती हैं कहने का मतलब है जैसे आपके य है जो चोटे-चोटे माइक्रो और्गेनीजम होते है जो डश्ट पार्टिकल होते हैं चिपग जाते है जिसके वज़शन को कम करती है सोजन को रिड्यूस करने का काम करती है जिसकी वज़शन से कील नहीं हो होता है growing करता है अब दोस्तों हम बात करते हैं इस मुसाफी अजीब जो टॉनिक होती है आप इसका इस्तमाल कैसे करेंगे तो आपको 10 अमेल सुबह साम इसका करना कं से कम 2-3 मेने तक रिगूलर इसका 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 इस्तमाल करें इसकी कोई विशाइड फिट नहीं होते है आशा करता हूँ कि इस वीडियो में आपको मुसाफी अजीब के बारे में एक अच्छी और गुड इंफर्मेशन मिली होगी मिलते हैं कि नहें टॉपिक सा हाई वे नाइस टे, बाई बाई, टेक केर